सपने में कानखजुरा देखना एक तरह की चेतावने देने का ही काम करता है जिसको सपने में कानखजुरे की विभिन आस्थाव के माथ्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में किसी कान खजुरे को देखता है तो यह सपना आपके रास्ते में आने वाली उन मुसीबतों की और संकेत करता है जिसको आपने ही जान पूझ कर अपने रास्ते में खड़ा किया है जो कि किसी के नकारात्मा या निगेटिव सोच विचार के कारण ही पैदा होती है जिससे बचने के लिए आपको लाइफ में हमेशा ही पोजिटिव सोच विचार को सबसे ज़्यादा एहमियत देने की जरूरत है और साथ ही सबसे जरूरी निर्णिय समय रहते ही लेने की भी जरूरत है और अगर कोई सपने में कानखजूरे को काटते या डंक मारते हुए देखता है तो यह सपना जीवन में आने वाले कठीन समय की और संकेत करता है जिससे बचने के लिए आपको अपनी मानसी और सारिरिक सेहत दोनों का ही ख्याल रखने की जरूरत है और अगर कोई सपने में किसी कानखजूरे को मार देता है तो यह सपना तब काफी अच्छा माना जाता है क्योकि भले ही आपके रास्ते में बहुत सी मुसीबते तो आएंगी लेकिन आखिर में सफलता आपको ही मिलने वाली है इसी बात का संकेत यह सपना सपना देखने वाले को करता है और अगर कोई सपने में किसी कान खजूरे को अपने ऊपर रेंगते हुए या जमीन पर रेंगते हुए देखता है तो यह सपना किसी तरह की बिमारी होने की और ही चेतावनी देता है जिस से वचने के लिए आपको अपनी सेहत का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखने की जरूरत है तो ये थे सपने में कान खजूरे को देखने से संबंदित कुछ सपने और उनके मतलब